हाई गाईस वुकम तो मैं यूटूब चैनल में मामरी टेकनोलोजी तो आज हम तो आज मैं एक HTML और CSS को लेकर मेरी तालचेर का इंगुला टेमपल का एक वेप साइट बनाऊंगी तो चलिए आज का ये वीडियो हम सुरू करते हैं तब प्रेजे में टेक्स एडिटर को ओपेंन करऊंगी और यहां पर मैं HTML structure लिखोऊंगी तब टायटेल टे अंदर मैं हाँ पर लिखतेती हूं, अनिमेटेल तो मैं आप पर चैपिटल में लिखती हूँ और बोडी के अंदर में एक हेदर ट्या को अपन करती हूँ और उसके बाद एक न्याज को और न्याज के अंदर में एक डीफ को उपन करती हूँ और दीफ को मैं यहां पर क्लास कर देती हूँ लोगो और ब्राकेट के बाद मैं आपर एक वन ट्याज को उपन करती हूँ और ख्लोज करती हूँ तो इचान ट्याज में मैं आपर लिखती हूँ माई टाल्चेर तो मैं फिर से एक डीफ को उपन करती हूँ और यहां पर मैं इससे इंटर करके डीफ को मैं आपर क्लास कर देती हूँ मेनू और इसके अंदर मैं अंकर क्या को उपन करती हूँ और इसका मैं वैल्यू हर्स कर देती हूँ और मैं होम देती हूँ और इससे मैं कोपी करती हूँ और मैं इससे प्रेश कर देती हूँ तीन बार तो मैं यहां पर एक होम कर रखकर और थ्री होम को मैं आप से डिलीट कर देती हूँ और मैं दूसरे वाले में मैं आप लिखती हूँ ग्यालेरी ग्यालेरी और तीसरा वाला में मैं आप लिखती हूँ अबाउट और चोथा में मैं आप से लिखती हूँ कंटाक्ट और मैं आपर दिफ और ने आपको ऐंसे क्लोस कर देती हूँ और उसके बाद मैं एक मैं ट्याक को उपन करती हूँ और main tap के अंदर में एक section tap को close करती हूँ section tap को मैं आज़े open कर लेती हूँ और section tap के अंदर मैं h3 को open करती हूँ और मैं यहाँ पर लिख देती हूँ Welcome to Hingula Temple अच्चे लिए मैं आज़े लगती हूँ और मैं यहाँ एक h1 को open करती हूँ और उसके अंदर में लिखती हूँ दू, कॉम, आणड ब्लेस्स और यहाँ पर मैं लिखती हूँ दू, कॉम, आणड ब्लेस्स और यहाँ के बाद मैं एक पीट्या को open करती हूँ और यहाँ पर मैं लिखती हूँ हर्स और मैं इसे क्लास कर देती हूँ बट्टन 1 और ब्लाकेट के बाद मैं यहाँ लिखती हूँ क्लास में कर देती हूँ बट्टन 2 और यहाँ पर मैं लिखती हूँ तो अभी मैं ट्राइल.CSS पर अभी मैं लिखती हूँ युनिवर्चाल ओपरेटर कलीब्रेसेश ऑपरें तो आपर मैं मार्जिन पकड़ा देती हूँ जीरो और पेडिंग पकड़ा देती हूँ जीरो बॉक्स साइजिंग मैं यहाँ देती हूँ बॉर्डर बॉक्स और उसके बात मैं यहाँ पर टाइटल के बात मैं इसको लिंक कर देती हूँ style.css तब ही मैं फाइल में जाकर इससे सेर्फ करती हूँ और यहाँ पर मैं रिफ्रेस करती हूँ तो देखे यह हमारा आग गया है तो मैं यह लेटर को तो चेंज कर रही हूँ तो मैं गूगल क्रम ब्रावजर पर एक गूगल फॉंट्स को ओपन किया था और मैं यहाँ सेर्च कर दूँगी जोसेफिन सांस तो देखे यह हमारा अलमुस्ट आ गया तो यहाँ पर कितने option हैं आप कोई भी इन में से choose कर सकते हूँ तो मैं यह बारा choose करती हूँ तो यह रिखे हमारा यह link आ गया है तो मैं यह link को copy कर लेती हूँ तो मैं इसे copy करके मेरे index.html link के निचे मैं इसे paste कर देती हूँ और दूसरा है जो यह भी मैं copy करके इसे में style.css पर इसे में paste कर देती हूँ अभी मैं controller save करके यहां पर मैं refresh करती हूँ मैं आपर paste कर देती हूँ कली ब्रेसेस अपन तहां पर मैं white white जगती हूँ 100% और height मैं आपर देती हूँ 100bh यानि vertical और यहां पर मैं background image देती हूँ url images slash igla.g तब ही मैं इसे file में जाकर इसे save करती हूँ और यहां पर मैं इसे refresh करती हूँ तो यह हमारा background ना गया है तो यह भी मैं background repeat हो गया है तो मैं background repeat को no repeat कर देती हूँ और background size मैं आपर cover कर देती हूँ और मैं इसे file में जाकर save करके यहां पर refresh करती हूँ तो देखिए यह हमारा background cover हो गया है तो अब मैं index.html से nav को copy कर लेती हूँ और style dot में मैं इसे paste कर देती हूँ तो मैं आप पर white दे देती हूँ 100% और height मैं आप देती हूँ 50bh और यहां पर मैं background दे देती हूँ आप जीवी ए तो मैं आन को cut करके 0 कर देती हूँ और यहां पर 2 और यहां पर मैं color दे देती हूँ white display flex text justify content space between or align items center or text text transform मैं आपर दे देती हूँ uppercase अब मैं फाइल में जाकर इसे save करके यहां पर मैं refresh करती हूँ तो देखिए यह हमारा आप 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 कलीब्रेस अपन आप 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 वे, आप इसे नहीं आप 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 और फिर से मैं नप को कॉपी करूंगी और उसके अंदर दूसरे डिप में जो मेनू है मैं उससे भी कॉपी करूंगी कलीब्रेस अपन तो मैं आप वाइड दे रही हूँ 30% और मैं यहां पर डिस्प्ले फ्लेक्स कर दे रही हूं जैस्टिफाय कंटेंट यहां पर मैं डिर्टी स्पेस आराउंड तो मैं भी फाइल में जाकर इसे सेव करती हूं और यहां में डिफ्रेस करती हूं तो देखें यह हमला जो अंकर ट्याग में था वह ग्यार फुकर आगा है तो आप देख रहे हो इसके नीचे अंडर लाइन है तो अब हम अंडर लाइन को कट कर देंगे तो मैं फिट से न्याथ को यहां से कॉप्य करते हूं और उसके बार मेनू और उसके अंदर जो अंकर ट्याग है उसे हैं और मैं आपर वाइट दे रहे हूं 25 परसेंट तो हमें टेक्स डेकोरेशन कर दे रहे हूं नॉन और कलर में वाइट दे रहे हूं और फोन फोन्ट वेट मैं पर बॉल्ट कर देती हूं और यहां पर मैं रिप्रेस करती हूं तो देखिया यह हमारा अंकर ट्याग कर जो था अंडर लाइन कट गया है और यह बॉल्ट होकर हॉइट कलर में आ गया है तो अब मैं इंडेक्स.html से मैं ट्याप को कॉप्य करंगी और यहां पर मैं प्रेस्ट कर दूंगी कलिवेस अपन तो मैं यहां वाइट देखिव हंडर्ट परसेंट और हाइट मैं देखिव 85 भी एच डिस्प्ले में कर देती हूँ फ्लेक्स और जेस्टिफाई कंटेंट मैं सेंटर कर देती हूँ और अलाइटम सेंटर टेक्स्ट अलाइट सेंटर और यहां पर मैं कलर कर देती हूँ वाइट तो मैं इसे सेफ करके यहां पर मैं रिप्रेस्ट करती हूँ तो देखिए यह हमारा सेंटर में आ गया है टेक्स्ट तो मैं भी सक्षन टेक्स को यहां से कॉपी करती हूँ और यहां पर प्रेस्ट करती हूँ और उसके अंदर जो एस्ट्री है मैं उसे भी कॉपी करती हूँ कॉपी कॉपी करती हूँ तो मैं आप पर फंट साइज देखिए हूँ 35 पिक्षर फंट वेर देखिए हूँ 200 लेटर पर देखिए हूँ 3 पिक्षर और यहां पर देखिए हूँ यहां पर में टेक्स्ट श्याडव देखिए हूँ 1 पिक्षल 1 पिक्षल 2 पिक्षल रेट तो मैं भी इससे सेफ करती हूँ और यहां पर में रिफ्रेस्ट करती हूँ तो देखिए यह हमारा जो वेलकॉम टु लेटम्ट था वो बॉल्ट होकर टेखिए हूँ सेटों में आ गया है तब मैं इंडेक्ट.html से फिर से सक्षन को यहां से कॉपी करती हूं और यहां पर एक्ष्ण को भी मैं यहां से कॉपी करती हूं कलिब्रस इस अपेंट तो मैं मार्जिन दे देती हूं 30 पिक्सल स्पेस 0 20 पिक्सल 0 कलंड तो मैं यहां फॉन्ट साइज यहां पर देती हूं 45 परसेंट और यहां पर मैं हॉन्ट वेट दे देती हूं 700 और टेक्ट सेटों मैं पर देती हूं 2 पिक्सल स्पेस 1 पिक्सल स्पेस 5 पिक्सल ग्रीन तो मैं फाइल में जाकर इसे सेव करती हूं और यहां पर मैं रिफ्रेस करती हूं तो देखें यह हमारा छोटा आ गया है तो हम इसे भी बोल्ट करेंगे हूं मैं यहां पर पिक्शल देखती हूं और मैं इसे सेप करके किंखर पर तो देखें यह हमारा भी दाव couples में आगया है है yeah श् Ogerninya तोzus спас on taking और यहां पर में प्रेश करती हूं और यहां पर मैं प्रेस कर देखेंग सट्न चापके अंदर जो हमारा पीट आगे मैं उसे भी यहां से कॉपी करती हूं तो मैं फोन साइज दे दिया 25 पिक्सल और वोड स्पेसिंग मैं आपर दे दिया 2 पिक्सल मार्जिन बॉट्टम आपर मैं दे दिया 25 पिक्सल टेक्स्ट शादो मैं आपर दे दिया 1 पिक्सल स्पेस 1 पिक्सल स्पेस 1 पिक्सल यलो तो मैं फाइल मैं जाकर इसे सेफ करती हूं और एंपर मैं रिफ्रेस करती हूं तो एंपर मैं यह लोग को नस्ते डिलीट करके डार्क डू दे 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 रही हूं और मैं इसे भी सेफ करके एंपर मैं रिफ्रेस करती हूं तो देखें यह अभी हमारा बॉल ढगकर टेक्स अड़ ब्लू कलर में आ गया है तो यह मैं फिर से सेक्शन ट्याग को यहां से कॉपी करती हूं और सेक्शन ट्याग के अंदर जो हमारा अंकर ट्याग है मैं उससे भी यहां से कॉपी करती हूं और मैं आप पेडिंग दे जेती हूं 12 पिक्सल स्पेस 30 पिक्सल और अपर में बॉर्डर रेडियस एक और जेती हूं 4 पिक्सल और एक पर मैं आउटलाइन कर देती हूं नौन और एक टेक्स्ट ट्रांस्ट्रों के त्यूपर केस font size मैं आपर कर दिया 13 pixel और font weight मैं आपर कर दिया 500 text decoration कर दिया non और letters pasting कर दिया 1 pixel ते भी मैं फाइल में जाकर इसे save करके यहाँ पर refresh करती हूँ तो देखे यह हमारा बीच में ग्याफ हो गया है तो मैं फिट से section tag को copy करती हूँ और यहाँ पर मैं paste करती हूँ और section tag के अंदर class में जो button one है मैं इससे भी copy करती हूँ और यहाँ पर मैं paste करती हूँ तो मैं यहाँ background दे देती हूँ white hearts purple f और मैं color यहाँ दे देती हूँ black hearts 0000 तो मैं फाइल में जाकर इससे save करती हूँ और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करती हूँ तो देखे यह हमारा black color में learn mark आ भिया है तो यहाँ पर मैं white को delete करके rate कर दे रही हूँ और मैं इससे save करके यहाँ पर मैं refresh करती हूँ और फिर से अंकर दूसरा अंकर ट्याद से मैं button 2 को यहाँ से copy कर लेती हूँ और यहाँ पर मैं paste कर देती हूँ color is open तो मैं यहाँ background दे देती हूँ blue hearts 00b 894 और यहाँ पर मैं color दे देती हूँ fight तो मैं इसे file में जाकर save करती हूँ और यहाँ पर में refresh करती हूँ यह हमारा sign up यह भी button में आ गया है तो मैं जभी sign up को क्लिक करेंगी तो home आ रहा है तो मैं sign up में जो भी background color है तो मैं home को दूँगी तो मैं नाफ मेनू एसे इसको मैं नाफ मेनू को यहां से copy कर लेती हूँ और यहां पर मैं प्रेस्ट कर दूँगी तो यहां से मैं यह color को कॉपी कर लेती हूँ और यहां पर मैं इसे paste कर दूँगी और यहां पर मैं रिफ्रेस्ट करती हूँ देखिए यह हमारा जो जो हम था यह green color में आ गया है हम जब fast style दिये तो आप contact को भी इस तरह करना चाहते हो तो यह आप large style में देखर कर सकते हो तो अब आम यह जो हमारा है माई ताल चे उससे हम धड़काएंगे तो कैसे तो हम सब्लाम टेक्स एडिटर में index.estival से हमारा जो हम इसे class देदेंगे और मैं यहां google chrome browser पर एक animated.css को एक open करी हूँ तो यहां से मैं इसको लिंक कर दूँगी लिंक को यहां से मैं copy करके मैं index.html sublime.exe मैं इसे paste कर देती हूँ और यहां पर मैं fix से जाकर यह heartbeat को मैं आज से copy कर देती हूँ और hrm से मैं इसे paste कर देती हूँ तो मैं भी file में जाकर इसे save करती हूँ और तो देखिए यह हमारा boil में होकर यह धड़क रहा है देखिए हमने html और css को लेकर एक सिंपल सा हिंगुला टेंपल का एक website बना दिया तो आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सुब्सक्राइब दाना थैंक्स फर रच्छी